नमस्कार, आज की इस वीडियो में शिक्सपेर के नाटक As You Like It के सेकंड एक्ट का सेवन्थ और ये लास्ट सीन भी है, इसको करते हैं, अमील सेट आउट, एक मील मने भोजन होता है, सेट आउट मने परोसा हुआ है, Enter Duke Senior, Duke Senior आते हैं Amiens and Lords और दूसरे सामनत उनके साथ आते हैं, Like Outlaws, यहनि आउट लॉज की विशुरुशा में, आउट लॉज जनने देश निकाला दे दिया गया हो, हैसे लोगों की विशुरुशा में, Duke Senior, I think मुझे लगता है, He be transformed, यानि कि वो ट्रांस्फोर्मने परवर्तित होना जाना चेंज हो जाना बदल जाना कि वो बदल गया है into a beast एक जानवर में यानि जेक्स के लिए कह रहे हैं ये ड्यूक सिनियर कि मुझे लगता है कि जेक्स एक जानवर बरन गया है for क्योंके I can nowhere find him मुझे वो कहीं भी दिखाई नहीं दे रहा like a man एक इनसान के रूप में एक मनुष्य के रूप में first lord तो पहला lord कहता है my lord मेरे स्वामी he is but even now gone hence he is but but मने केवल even now मने अभी अभी gone मने गया है hence मने यहां से वो अभी अभी यहां से गया है here was he, यहां पर वो था, मेरी, खुश था, hearing of a song, एक गीत सुन रहा था Duke senior, Duke को यह सुन कर बड़ा आश्चर होता है कि वो भी खुश हो सकता है, जेक्स तो कभी खुश होता ही नहीं, वो तो हमेशा अदास रहता है और अब वो गीत सुनना है और खुश है, Duke senior, if he, अगर वो compact of jars, compact मने भरा हुआ है, of jars मने सनक से, उदासियों से, grow musical, अगर वो musical हो गया, वो संगीत में हो गया, जो jars होते हैं, मतलब कि जो सनक होती है, ऐसे तूटे फूटे विचार होते हैं, और music उसमें तो एक ले होती है, एक harmony होती है, तो अगर ऐसा व्यक्ति, जिसमें कि सारा confusion भरा हुआ है, वो musical हो गया, उसके अंदर harmony पैदा हो गई है, we shall shortly, we shall have shortly, shortly मने जल्दी ही, we shall have हमें देखने को मिलेगा, discord मने टकराव, in the spheres मने ग्रहों में, तो जब ऐसा व्यक्ति, जो कि कभी शान्त नहीं रह सकता, harmonious नहीं हो सकता, musical नहीं हो सकता, ऐसा व्यक्ति जब musical हो गया, तो इसका मतलब जो कि हमेशा harmony में रहते हैं, जो spheres हैं, वो अपने अपने गती से fixed, उनका time है, घूमने का, चलने का, और एक दूसरे से अलगी रहते हैं, तो अगर ऐसा व्यक्ति musical हो गया है, तो फिर इसका मतलब जो spheres हैं, planets हैं, वो जल्दी ही आपस में टकराएंगे, go seek him, जाओ, उसको तलाश करो, tell him, उसको बोताओ, I would speak with him, कि मुझे उससे बात करनी है, first lord, he saves me labor, उसने तो मेरी परेशानी बचा दी, मेरा कश्ट बचा दिया, यानि कि मैं उसे ढूंडने जाता, तो मुझे परेशानी होती, तो उसने मेरी ये परेशानी बचा दी, by his own approach, खुद ही आकर, अपनी खुद के आगमन से, approach मने arrival, तो अपने खुद के आगमन से, उसन आओ, मौन्जिर, ओ हो, क्यों, कैसे हो, शीमान जी, what a life is this, ये क्या जिन्दगी है, that your poor friends, के आपके बिचारे दोस्त, must woo your company, must woo, यानि उन्हें खुशामत करनी पड़ रही है, your company, आपके साथ के लिए, आपकी संगती के लिए, what you look merrily, क्या बात है, तुम तो बड़े खु दिखाई दे रहे हो, जेक्स, a fool, a fool, एक मूर्ख, एक मूर्ख, I met a fool, मैं एक मूर्ख से मिला, मत्ब कि एक जोकर से मिला, मजा कि ये, मस्खरे से मिला, in the forest, जंगल में, a motley fool, motley, जो के जोकर वाली पोशाक पहने रहते हैं, जिसमें कई सारे colors होते हैं, आपने देखी होग मुझे एक विदूशक वाला जो पुशाक है, ड्रेस है, वो पहने हुए, मुझे एक जोकर मिला, a miserable world, ये बड़ा दुखत संसार है, as I do live by food, जैसा कि मैं, I do live, मैं जिन्दा हूँ by food, भोजन पर, यानि हर वेक्ती भोजन पर ही जिन्दा है, तो जैसा कि ये बास सच है, ज मिला, who laid him down, जिसने laid him down, यानि अपने आपको लिटा रखा था, यानि कि जो लिटा हुआ था, and basked him, bask मने धूप सेक न, धूप सेक रहा था, in the sun, यानि खुले सूरज के नीचे, and railed और आलोचना कर रहा था, on lady fortune, जो भागे की देवी है, उसकी आलोचना कर रहा था, in good terms, मने अच्छे अच्छे शब्दों में, in good, sad terms, अच्छे, sad चुने हुए शब्दों में, and yet, और फिर भी, a mortly fool, वो एक विदुशक की पोशाग पहने हुए था, वनी, funny dress पहने हुआ था, good morrow fool, शुप्रभात, जो कर, कोथ आई, मैंने कहा, no sir, नहीं स्रीमान जी, कोथ ही, call me not fool, मुझे मुर्ख मत पुकारो, till, जब तक के heaven sent me, या इशुर मुझे भेज ना दे, या स्वर्ग मेरे पास भेज ना दे, fortune, या सो भागया, तो उसका कहने का मतलब यह है, कि जो fortune होता है, या फिर दौलत होती है, वो मुर्खों के पास होती है, इस दुनिया में, भले लोगों के पास नहीं होती है, तो वो यह कह रहा है, कि तब तक मुझे मुर्ख मत कहो, जब तक के भागया, या इशुर मेरे पास fortune ना भेज दे, सो भागया ना भेज दे, दौलत ना भेज दे, and then, और तब, he drew a dial, उसने, he drew मने, उसने निकाली, a dial मने, एक घड़ी, from his poke, म और उसको देखते हुए, with lacklustre eyes, lacklustre जिनमें चमक की कमी थी, ऐसी आँखों से उसको देखते हुए, says, बोला, very wisely, बड़ी बुद्धिमानी से, it is ten o'clock, ये लोग दस बज गए, दस वी में सी, ऐसा ही हमको दिखाई देता है, को थी, उसने कहा, how the world works, कि किस तरीके से ये स अनसार चलता है, तिज बट एन आर एगो, तिज ये था, बट केवल, एन आर एगो, एक घंटा पहले, since it was nine, कि ये नौ बजे थे, एक घंटे पहले ही देखो, घड़ी में नौ बजे थे, और अब देखो, दस बज गए, and after one hour, more, और एक और घंटे बाद, it will be eleven, घ्यारे ब घंटे, we ripe and ripe, हम पकते जाते हैं, यानि मैचे और होते जाते हैं, and ripe और मैचे और होते जाते हैं, वयस्क होते जाते हैं, and then, और तव, from hour to hour, घंटे दर घंटे, we rot and rot, हम सड़ते जाते हैं, और सड़ते जाते हैं, तो एक समय तक तो हम मैचे और होते हैं, उसके बाद हमारा डाउन फॉल शुरू हो जाता है तो जیसे बुड़ा पबढ़ता जाता है तो ऐसा लगता है की जिसे हम सढ रहे हैं जिसे की कोई फल है, आम है तो कुछ दिनों तक तो वो पका रहता है पकता जाता है, पकता जाता है लेकिन और भी ज़ादा अगर उसको छोड़ दिया जाए तो फिर वो सड़ना शुरू हो जाता है तो यही बात वो कह रहा है कि घंटे दर घंटे पहले तो हम पकते हैं हम वैस्क होते हैं मैशियर होते हैं और उसके बाद फिर हमारा डाउनफॉर शुरू हो जाता है कितनी मीनिंगफुल बाते हैं आप देख रहे हैं उसके बाद हम सढने लगते हैं और इस प्रकार हैंक्स अटेल एक कहानी चलती जाती है जब मैंने सुना दा मोटले फूल उस मोटले फूल यानि उस बेदूशक को जोकर को दस इस प्रकार moral on the time moral मने नेतिक बातें कहते हुए दारशनिक बातें कहते हुए on the time समय के बारे में my lungs मेरे फेफडे begin to crow यानि कौँकने लगे बोलने लगे like a chanty clear ये मुर्गे का नाम होता है मुर्गे को बोलते हैं मुर्गे की तरह और crow माने वैसे कौवा होता है लेकिन मुर्गे की जो आवाज होती है वो भी crow कहलाती है तो मुर्गे की तरह मेरे फेफडे बांग देने लगे मुर्गा बांग देता है that fools should be so deep कि जो fools हैं जो मुर्ख हैं should be वो हो सकते हैं so deep और मैं हसने लगा sans sans का मतलब होता है without बिना intermission मने रुकना बीच में तो बिना रुके मैं हसने लगा in our by his dial एक घंटे तक by his dial उसकी घड़ी को लगा कर यानि उसकी घड़ी से देखकर लगा था एक घंटे मैं हसता रहा sans intermission मने बिना रुके ओ नोबल फूल अरे कितना बढ़िया मूर्ख कितना बढ़िया जोकर ओ वर्दी फूल अरे कितना लायक जोकर था विदूशक था मस्खरा था motley is the only year motley यानि जो विदूशक की ड्रेस है colorful ड्रेस है is the only year वही एक मातर पहनने लायक ड्रेस है मुझे पसंद करूँगा मुझे लगता है कि वही एक मातरसी ड्रेस है जो पहनने लायक है ड्यूख सीनियर what fool is this कौन सा जोकर है ये कौन सा विदूशक है भई jakes over the fool अरे कितना लायक मस्खरा था one that hath been a courtier one एक ऐसा विदूशक है that hath been जो रहा है a courtier एक दरबारी and says और कहता है if ladies be but young and fair if ladies अगर महिलाएं भी होती है but केवल young, you are and fair और खुबसूरत अगर लड़किया महिलाएं युवा और खुबसूरत होती है they have the gift तो उनके अंदर gift यानि उनके अंदर feeling आ जाती है to know it इसको जानने की मतब कि वो conscious हो जाती है वो इस बात को लेकर सचेत हो जाती है कि वो खुबसूरत है और जवान भी है तो महिलाएं में ये ऐसी feeling आ जाती है चेतना आ जाती है वो इस बात को लेकर conscious हो जाती है and in his brain और उसके दिमाग में which is as dry जो कि ऐसा सूखा हुआ था as the remainder biscuit जितना कि बचा हुआ biscuit होता है after a voyage voyage होता है समुद्रियात्रा एक समुद्रियात्रा के बाद he had strange places crammed he had उसके दिमाग में थी strange places यानि अजीव अजीव बाते places माने वैसे जगह होती है तो अलग-अलग जगहों से उठाई हुई बाते दिमाग में इस्थान क्या इस्थानों के बारे में बात ही होगी न तो he had strange places उसके दिमाग में अजीब बाते हैं crammed माने ठूसी हुई भरी हुई with observation observation माने होता है ध्यान से देखना अवलोकन करना तो उसने अलग-अलग चीज़ों का अवलोकन किया है observation किया है और इसी वज़े से उसके दिमाग में चीज़ें भरी हुई है the which जिन चीज़ों को जिन बातों को he vents माने वो express करता है अभिव्यक्त करता है in mangled forms mangled आप यानि मिली जुली एक दूसरे से उलजी हुई forms आकरतियों में आकरतियों में मतलब कि sentences में एक बात से दूसरी बात दूसरी बात से तीसरी बात जोड़ता चला जाता है क्योंकि उसने बहुत सारी चीज़ों का observation किया है oh that अरे काश I were a fool मैं भी एक विदूशक होता मैं भी एक जोकर होता I am ambitious मैं महत्वा कांक्शी हूँ for a motley coat एक विदूशक के कोट के लिए यानि उसकी dress के लिए उसके garment के लिए काश मुझे उसकी पोशाक मिल जाती Duke senior thou shall have one हाँ हाँ तुमको मिल जाएगी It is my only suit अब यहाँ suit की दो meaning होते है एक तो suit होता है request होती है इलतिजा है मुकदमा है और suit जो पहना जाता है तो यह मेरा एक मात्र request है या फिर यही मेरा एक मात्र suit है जो मुझे पहनना है ड्रेस है provided that you read your better judgments provided that यानि शर्त यह होगी के you read read माने तो हटा देना होता है read खर्पतवार को बोलते है और खर्पतवार को तो हटा दिया जाता है फसल से you read your better judgments better माने बहतर judgment माने होता है विवेक अच्छा बुरा सोचने समझने की जो शक्ती होती है ताकत होती है वो judgment कहलाता है तो तुमारा जो विवेक है जो बुद्धी है उसको अगर तुम read माने साफ कर दो जो खर्पतवार उसमें होगी आया है उनको अगर तुम हटा दो जो राय है तुमारी जो सारे विचार है that grows जो के उगाए है rank मने बुरे जो बुरे विचार उगाए है in them उसमें यानि तुमारी बुद्धी में तुमारी दिमाग में और वो बुरे विचार क्या है that I am wise कि मैं बुद्धिमान हूँ तो वो बुरे विचार तुम हटा दो कि मैं बुद्धमान हूँ, मैं बुद्धमान नहीं हूँ I must have liberty, मुझे आजादी मिलनी चाहिए विदल, इसके साथ यानि मैं जो विदुशर की ड्रेस पहनना चाहता हूँ उसके साथ मुझे आजादी मिलनी चाहिए as large, इतनी विशाल आजादी, इतनी ज्यादा आजादी as character, जितनी के होती है character मैं जो के quality होती है जो के विशेशता होती है, जो के खासित होती है as the wind, हवा की तो हवा आजाद है, कहीं भी आजा सकती है उसको कोई रोग तो सकता नहीं है तो मुझे भी ऐसी ही आजादी चाहिए to blow, blow माने बहना हवा के बहने को blow वोलते हैं पानी के बहने को flow वोलते हैं तो to blow माने बहने की on whom, उस वेक्ती के उपर I please, जिसके उपर बहके मुझे खुशी मिले, तो हवा का जिधर मन करता है, जिसके उपर जिधर चलने की या जिसके उपर चलने की उसकी इच्छा होती है, वो दर ही चल लेती है, तो मुझे भी ऐसे ही आजादी मिले, अब यहाँ true blow का मतलब है, true criticize, आलोच ना करने की या मजाग बनाने की तो मुझे भी आजादी मिले कि मैं जिसका चाहूँ उसका मजाग बना सकूँ, एक जोकर है वो किसी का भी मजाग बना देता है आपने देखा होगा कि कपज़ शर्मा शोपे लोग आते हैं और किसी का भी मजाग बना दिया जाता है जादतर लोग वहाँ बुरा नहीं मानते कोई एक दो exception रहा होगा जो किसी ने बुरा माना होगा जादतर कपज़ शर्मा किसी का भी मजाग बनाता है और उसमें जितने कलागा रहे हैं सबी का मजाग बना देते हैं लेकिन कोई बुरा नहीं मानता उसमें तो अब यहाँ पर वही कहरा है जेक्स to blow on whom I please मुझे मजाग बनाने का या अलोचना करने का आजादी हो जिसकी भी मैं चाहूं for so fools have for क्योंके so इसी प्रकार fools have जो जोकर लोग होते हैं जो विदुशक होते हैं उनके पास आजादी होती है and they that are most gold and they or wo low that are जो के हो most सरवादिक gold बने criticized और वो लोग जिनकी सबसे ज़्यादा आलोचना हो with my folly मेरी मुखताओं से मेरी मजाग से जिनकी सबसे ज़्यादा मजाग बने आलोचना हो they most must laugh उन्ही को सबसे ज़्यादा हसना चाहिए and why sir और क्यों श्रीमान जी must this हो क्या ऐसा ही होना चाहिए the why is plain as way to perish church और जो why है जो क्यों है वो as plain मालब एकदम साफ है as जैसे तरह के the way रास्ता to perish church गाओं में जो church होता है या कही bevor मंदिर है जहां हिंदूँ के गाओं है यह गाओं में मंदिर है और जो Christians के गाओं है उनमें church है तो जैसा कि सीधा रास्ता सपाट रास्ता होता है church जाने के लिए वैसे ही यह जो why है यह जो क्यों है यह जो सवाल है वो साफ है सीधा ऐसा पार्ट है He that a fool doth wisely hit doth very foolishly He जिसको के He that a fool doth जो जिसको की एक विदूशक very wisely बहुत बुद्धिमत्ता से hit मारता है मतब कि आलोजना करता है क्रिटी साइज करता है उसका मजाग बनाता है तो जिस व्यक्ति की एक विदूशक मजाग बनाता है doth very foolishly वो बहुत मुर्खता से यानि वो व्यक्ति के अंदर ये मुर्खता की बात होती है although he smart हालांके वो smart है वो intelligent है जो मजाग बना रहा है वो तो मुरख है वो तो जोकर है और जो जिसकी मजाग बना रहा है वो smart है वो हुश्यार है लेकिन वो हुश्यार व्यक्ति भी बड़ी मुर्खता से बड़ी मुर्खता क्या करता है not to seem senseless कि वो senseless नहीं दिखता seem मने दिखना senseless मने कि जैसे कोई असर ही नहीं हुआ बेअसर of the bob यानि उस आलोचना से कि जो जोकर है उसने जो आलोचना की है उसने जो मजाग बनाया है उसके प्रती उदासीन रहे जो हुश्यार व्यक्ति है यानि उस पर धिहान न दे बलके हस ले उसके साथ ऐसा नहीं करता वो व्यक्ति मुर्खता दिखाता है senseless न दिखने की उस आलोचना की प्रती उदासीन न दिखने की मुर्खता करता है खुश्यार व्यक्ति आपको समझ में तो आ गया ना चलिए एक दो बार सुन लीजेगा तो समझ में आ जाएगा If not The wise man's folly is anatomized तो if not अगर ऐसा नहीं होता है अगर जो बुद्धिमान व्यक्ति है वो ऐसा नहीं करे क्या नहीं करे कि जो विदुशक बोल रहा है उसके बातों के प्रती उदासीन न रहे उनको एगनोर ना करे या फिर उन पर हसे न तो क्या होगा The wise man's folly तो जो बुद्धिमान व्यक्ति है उसकी मुरुखता is anatomized मतलब कि confirm हो जाती है पकी हो जाती है कि हाँ ये जरूर ये जो आदमी है बुद्धिमान नहीं है ये खुद मुरुख है Even by the squandering glances of the fool Even यहां तक कि by the squandering माने इधर उधर पढ़ने वाली glances माने नजर से of the fool यानि मूरुख की जोकर की Invest me यानि मुझे पहना दो in my mode मेरी mode यानि जो जोकर वाली dress है वो मुझे पहना दो Give me leave और मुझे आजादी दे दो to speak बोलने की my mind my mind का मतलब मेरे दिमाग में जो भी बात आए वो बोलने की मुझे आजादी दे दो and I will और मैं क्या करूँगा through and through मतलब कि पूरी तरीके से cleans साफ सफाई कर दूँगा the foul body जो गंदा शरीर है of the infected world ये जो संसार है infected हो गया है संक्रमित हो गया है तो इस संक्रमित संसार के गंदे शरीर का मैं पूरे तरीके से साफ सफाई कर दूँगा बस मुझे बोलने की आजादी दे दो if they will patiently receive my medicine if यदी ये शर्ट ये होगी they वो यानि कि इस संसार के लोग will patiently धहरे से receive मने प्राप्त करेंगे grant करेंगे my medicine मेरी दवाई को तो जब infection हो जाता है तो दवाईयां दी जाती है और दवाईयां बड़ी करवी होती है वैसे ही हम लोगों की जो सोच खराब हो जाती है हम लोगों के कर्म खराब हो जाते है तो हमारा कोई मजाग बनाए तो वो जो दवाई है या जो आलोचना है हमारी तो वो एक कड़वी दवाई की तरह होती है जो इसको हम खाना नहीं चाहते हम अपनी आलोचना तो कभी सुनना ही नहीं चाहते लेकिन अगर हम वो आलोचना को सुन लें तो वो एक कड़वी दवाई की तरह हमको साफ कर देती है कबीरदाज जी का वो आपने दोहा सुना होगा निंदक नियरे राखिये आंगन को टीच हवाए बिन पानी सावन बिना निर्मल करे सुहाए यानि बिना पानी और सावन के निर्मल माने साफ कर देता है सोभाब को temperament को हमारे को साफ कर देता है कौन निंदक यानि जो हमारी आलोजना करता है तो यही बात यहाँ पर जेक्स कह रहा है कि मैं बिल्कुल साफ सफाई कर दूँगा इस संसार की बस मुझे बोलने की आजादी दी जाए और जो सुनने वाले हैं वो धहरे रखें मेरी अलोजना को रवाई के रूप में ग्रहन करें ड्यूक सीनियर फाई ओन दी छी है तुम पर मैं बता सकता हूँ कि तुम क्या करोगे अगर तुम को यह आजादी दे दी जाए तो तुम क्या करोगे मुझे पता है जेक्स वोट फॉर अकाउंटर वुड आई डू बट गुड वोट क्या फॉर अकाउंटर मने शर्ट लगा लो कि क्या वुड आई डू मैं करूँगा बट सिवाए गुड मने अच्छा ही के तो मैं सिवाए अच्छा ही के क्या करूँगा आप शट लगा लो ड्यूक सीनियर मोस्ट मिस्चीवियस फाउल सिन मोस्ट सबसे ज़़ा मिस्चीवियस शैतानी से बरा हुआ फाउल मने गंदा, सिन मने पाप इन्चाइडिंग सिन चाइडिंग मने फटकार ने में सिन मने पाप को यानि तुम पापी को या पाप को फटकार के या उसकी आलोशना करके तुम सबसे बड़ा पाप करोगे क्यों? फॉर क्योंके दाव तुम दाईसल्फ खुद हैस्ट बीन रहे हो अलिवर्टिन लिवर्टिन मने आवारा विलासी तुम तो खुद ही बड़े विलासी रहे हो भोग विलास में लिप्त रहे हो आवारा रहे हो एस सेंस्यूल जो अपनी इंद्रियों को वश में नहीं रख सकता उसकी इंद्रियों को हर वक्त आखें कुछ देखना चाहती है कान कुछ सुना चाहते है जीव कुछ खहना चाहती है तो तुम तो पहले ही इतने सेंस्यूल रहे हो इतने विलासी रहे हो एस दब्रूटिश स्टिंग इट्सेल्फ एस जितना के ब्रूटिश यानि जानवरों वाला जो जानवर है उनकी क्या इच्छाएं होती है दिमाग उनका ज्यादा तो चलता नहीं उनको भरबेट भोजन मिल जाए पानी मिल जाए सो जाए खाना पीना सोना यही तो उनका होता है डिमांड पूरी तो तुम तो खुद ही ऐसे सेंस्वल रहे हो अपनी इंद्रियों की जो डिमांड है उ और सारा दा एमबोस्ट एमबोस्ट माने फूले हुए सूजे हुए सोर्स माने घाओ एंड हैड़ड हैड़ड माने जिनके फोड़े निकले आए हैं इविल्स माने बुराईयां और जो तुम्हारी बुराईयां हैं तुम्हारी शरीर में जो फोड़े निकलाए हैं तुमा कि दाओ माने तुमने with license अपनी आजादी से अपनी उच्छ रंखलता से और free foot free foot माने आवारा पने की जो तुमने आजादी रही है has caught माने तुमने पकड़ लिया है किन को पकड़ लिया है बुराईयों को बुराईयां तुम्हारे सुभाब में आ गई है क्यों आ गई है क्योंकि तुम free foot रहे हो means आवारा ऐसे घुमने वाले रहे हो कुछ भी कर लिया कुछ भी खा लिया उस तरीके के रहे हो तो अब तुम इन बुराईयों को जो के एक फोड़े का रूप ले चुकी है और उनके heads मूँ उपर बन गए है उनको तुम क्या करोगे वो डेस्ट दाव डिस्गोर्ज डिस्गोर्ज मानने होता है फोड़े को जो फोड़ा निकल आ ना उसको फोड़ के ना फुनसी को फोड़े को फोड़ के उसका पस निकाल देने को डिस्गोर्ज बोलते हैं तो तुम अपनी इन बुराईयों के वो डिस्गोर्ज मानने उनका पस निकाल दोगे उनकी गंदगी निकाल दोगे into the general world आम संसार में इस पूरे संसार को तुम अपनी बुराईयों से ही भर दोगे क्योंके तुम्हारे अंदर ही इतनी बुराईयां है और वो एक फोड़े का रूप ले चुकी है उनमें से पस निकलेगा और इस संसार को और भी गंदा कर देगा जेक्स वाई क्यों जो आलोचना करता है ओन प्राईड घमंड की that can there in tax क्या वो देर इन उस में यानि अपनी उस आलोचना में टेक्स मनें आलोचना करता है क्रिटिसाइज करता है या आरोप लगाता है इनी प्राइवेट पार्टी किसी प्राइवेट मनें व्यक्तिकत पार्टी यानि कि मनुष्य पर किसी एक व्यक्ति पर थोड़ी वो आरोप लगा रहा है अगर कोई ये कहरा है कि घमंड बुरी चीज है घमंड नहीं करना चाहिए या घमंडी का सिर नीचा होता है तो अगर कोई इस तरीके से घमंड की आलोचना कर रहा है तो क्या वो किसी विशेश व्यक्ति पर रोप लगा रहा है किसी विशेश व्यक्ति के आलोचना कर रहा है Doth it not flow क्या ये नहीं निकलता है ये जो आलोचना है ये नहीं फैलती है तैरती है एल ही उजली इतने विशाल तरीके से as the sea जितना के समुद्र होता है तो ये तो एक सामन्य आलोचना है तो ये तो समुद्र की तरह फैली हुई है तो वो फैलती रहती है तिल जब तक के that the wearer यानि जो धारन करने वाला जिसके अंदर घमंड भरा हुआ है wearer's very means do have जब तक कि उसके खुद के means संसाधन do have जो नीचे नहीं आ जाती यानि उसका घमंड जब तक नीचे नहीं आ जाता तब तक ये जो अलोचना है वो ऐसे ही फैलती रहती है what woman कौन सी औरत in the city शहर में do I name मैं नाम ले रहा होता हूँ मैं कौन सी औरत का नाम ले रहा होता हूँ शहर की when that I say जब मैं ये कहता हूँ the city woman शहर की औरत beers धारण करती है the cost कीमत of princes राजकुमारियों की on unworthy shoulders unworthy नलायक जो योग्य नहीं है अयोग्य shoulders कंदों पर तो वो अपने आपको ऐसे सजाती है जैसे कि राजकुमारी हों तो ये उनके unworthy shoulders होते हैं यानि अयोग्य कंदे होते हैं तो मैं किस औरत की किस विशेश किस खास औरत की मैं आलोचना कर रहा हूता हूँ मैं तो सामाने रूप से कह रहा होता हूँ कि भई जब ये सज्दी धज्दी है राजकुमारीयों की तरह ये औरते हैं शेहर की तो ये जो है cost of princes बरबाद कर रही होती है मतलब कीमत जो धन है वो बरबाद कर रही होती है who can come तो ऐसे समय में कौन है जो मेरे पास आएगा and say और कहेगी अच्छा लड़कियों की बाद चल लिए ना तो कौन ऐसी महिला है जो मेरे पास आएगी और कहेगी that I mean her कि मेरा मतलब उससे था तो मैं तो किसी औरत का नाम तो ले नहीं रहा हूँ मैं तो सामाने रूप से बात कह रहा हूँ तो कौन है जो के आएगी और मुझसे कहेगी कि मैं उसके मेरा मतलब उससे था मैं उसका नाम ले रहा था When जब such a one as she such is her neighbor When जब such a one जैसी वो है as she वो है such is her neighbor वैसी ही उसकी पडोसन भी है तो अब ऐसे वो कैसे कह सकती है कि मैं उसकी आलोचना कर रहा हूँ क्योंकि जैसी वो है वैसी उसकी पडोसन है और what is he और वो कौन है of basis function basis बने सबसे ज़्यादा need function कार्णियों को करने वाला that says जो कि कहता है his bravery उसकी बहादुरी is not नहीं है on my cost मेरी कीमत पर thinking सोचते हुए that I mean him कि मेरा मतलब उससे है but there in बलके उसमें खुद suits मने लायक बना देता है भर देता है his folly अपनी मुर्खता to the metal यानि metal के पदार्थ के of my speech मेरी कथन के यानि मैं तो आम बात कह रहा हूँ लेकिन जिसके अंदर ये बुराई है तो उसने तो मेरे statement के according मेरे कथन के अनुसार ही अपने आपको बनाया हुआ है अपने अंदर बुराईयां भरी हुई है तो मेरे उपर कोई आरोप कैसे लगा सकता है बेर देन खाउ देन वहाँ तो फिर कैसे फिर कैसे वाट देन तो क्या लेट मी सी मुझे देखने दो वेर इन कहां माई चंग मेरी जीवने है थ रॉंग देन उसको चोट पहुँचाई है मैं तो आम बात कह रहा हूँ अगर उसका खुद का सभाब ऐसा है कोई घमंडी है कोई ज़्यादा फेशन करने वाली महिला है तो ये तो उनकी कमी है ना कि मेरे स्टेटमेंट के एकॉर्डिंग उनका व्यभार स्यूट कर रहा है मेरी तो इसमें गलती नहीं है तो मेरी जीव ने कहां उनको चोट पहुँचाई इफ इट डू हिम राइट इफ यदी इट यह यानि कि जो मेरा स्टेटमेंट है डू हिम राइट उसके उपर फिट पैट रहा है देन तो उसने खुद को ही चोट पहुचाई है यानि उसने खुद ऐसा वेवार डवलप किया है अपने विक्तित तों में अपनी परसनलिटी में वो सारी बुरी चीज़ें बुरी बातें उसने खुद इंकलूड की है इसलिए मेरी बातें उस पर राइट यानि फिट बैट रही है अगर वो आज़ाद है आज़ाद किसे है मतलब कि उन बुराईयों से उसके अंदर अगर वो बुराईयां नहीं है वाई देन तो फिर तो माई टेक्सिंग मने मेरी आलोजना मेरी क्रिटिसिस्म लाइक वाइल्ड गूस फ्लाईज वो जो जंगली बतक के उपर लदी हुई मक्कियां हैं उनकी तरह अन्कलेम्ड ओफ यानि उन पर दावा नहीं किया जा सकता है एनी मैं किसी भी विग्ति के दवारा यानि किसी भी विग्ति के द्वारा ये नहीं कहा जा सकता कि मैं उसके लिए कह रहा हूँ लेकिन देखो तो यहां कौन आया है तो वहां और्लेंडो प्रवेश करता है अपनी तलवार खीचे हुए और्लेंडो फोर बियर एंड इट नो मोर और बिल्कुल भी अब मत खाना लेकिन क्यों भाई मैंने तो अभी तक कुछ खाया ही नहीं है और्लेंडो नोर सेल नोट और नहीं तुम खाओगे जब तक कि नेसेसिटी मने आवश्यकता बी सर्वड उसकी पूर्ती ना कर दी जाए यानि एक और व्यक्ति है जिसको खाना आवश्यक है जब तक कि उसकी सेवा ना हो जाए तब तक आप लोग मांसे कोई नहीं खाएगा जेक्स और एक किस तरह का शुड़ दिस कौक ये मुर्गा कम आउट कम ओफ आया है यानि ये किस प्रकार का इंसान है जो चला आ रहा है ड्यूक सीनियर आर्ट दाव दस बोल्डन यानि आर्ट दाव क्या तुम हो दस इस प्रकार बोल्डन मने बहादूर बन गई हो मैं मनुष्य है लड़के क्योंकि औरलेंड तो बड़ा जवान लड़का है बाइ डिस्ट्रेस दुख के कारण जब आदमी परिशान होता है तो परिशानी में वो बहादूर बन जाता है उसकी जो अंदर की बहादूरी है वो तभी निकल के आती है तो क्या तुम्हें परिशानियों ने बहादूर बना दिया है और या फिर एल्स अन्यथा अर्यूड एक असब्या डेस्पाइजर डेस्पाइज माने नफरत करना तो एक असब्या नफरत करने वाले हो of good manners अच्छे व्यवहार से कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनके सामने कोई परिशानी नहीं होती तब भी वो दुर व्यवहार करते हैं और कुछ लोग परिशानी में इस तरीके से लुटेरे बन जाते हैं तो या फिर तुम अच्छे मैनर से अच्छे सुभाव से नफरत करते हो that के incivility यानि सभ्यता में दाव सीमेस्ट तुम लग रहे हो so empty बिलकुल खाली यानि ऐसा लग रहा है तुम्हारे अंदर सभ्यता नाम की चीज़ तो है यह नहीं और्लेंडो यू टस्ट तुमने चुआ माई वेन यानि मेरी अंदर की सच्चाई को at first पहली बार में यानि जब तुमने ये बात कही कि मुझे परिशानियों ने ऐसा बना दिया है इतना बहादुर क्या लुटेरा बना दिया है तब तुमने सही बात कही थी यू टस्ट माई वेन यानि तुमने मेरी सच्चाई जान ली थी at first पहले तो the thorny माने कांटेदार point sirah of bear distress बेर खाली distress माने दुख तो जो खाली दुख भरा हुआ है मेरे जीवन में उसके कांटे यानि उसकी जो नौक है point माने नौक है उसके कांटों की नौक had taken from me उसने मुझसे छीन लिया है the show यानि दिखावा of smooth severity smooth मने चिकना चुपड़ा होता है stability सभ्यता होती है तो अब चिकना चुपड़ा मतलब अच्छा व्यभार अच्छी बाते हैं तो जो अच्छी सभ्यता होती है विनमरता होती है वो सब मुझसे छीन लिया है परिशानियों ने मेरे दुखों ने yet am I फिर भी मैं हूँ inland मने जमीन के अंदर यहां जंगल में नहीं बलके शहर में bread मने पला बढ़ा हूँ मैं यहां जंगल में पला बढ़ा नहीं हूँ यानि जंगली नहीं हूँ मैं शहरी हूँ और वहीं पला बढ़ा हूँ and know और जानता हूँ some nurture कुछ सभ्यता कुछ civility मैं जानता हूँ but लेकिन for where रुक जाओ I say मैं कहरा हूँ he dies वो मारा जाएगा that touches जिसने छुआ any of this fruit इन फलों में से एक भी फल जिसने छुआ वो मारा जाएगा till जब तक कि I and my affairs और मेरे मामले are answered बने उनकी पूर्ती ना हो जाए मैं और जो मेरी आवश्यक्ता है अगर उनकी पूर्ती होने से पहले किसी ने यहां एक फल वी छुआ तो वो मारा जाएगा and or you will not be answered और तुम्हें जवाब दिया नहीं जा सकता with reason turgs के द्वारा I must die मैं मारा जाऊँगा मैं अपनी जिन्दिगी की कसम खाने को तैयार हूँ शर्थ लगाने को तैयार हूँ कि तुम्हें तरक से तो समझाई आई नहीं जा सकता ड्यूक सीनियर what would you have तुम्हें क्या चाहिए your gentleness तुम्हारी विनमरता शेल फोर्स बाद्धे करेगी more ज्यादा दैन बजाए your force तुम्हारी ताकत के तुम्हारी जोर जवरदस्ती move us हमें बाद्धे कर सकती है true gentleness विनमरता की ओर यानि यह जो तुम्हारी जोर जवरदस्त यह तो हमारी अंदर विनमरता पैदा नहीं कर सकती है लेकिन तुम्हारी विनमरता हमें ज़रूर फोर्स कर सकती है बाद्धे कर सकती है कि तुम्हें जो चाहिए है वो हम तुम्हें दे देंगे Orlando I almost die for food मैं भोजन के लिए लगभग मरा ही जा रहा हूँ and let me have it और मुझे ये भोजन लेने दो Duke senior sit down, बैठ जाओ and feed और खालो and welcome to our table और तुम्हारा स्वागत है हमारे खाने की मेज़ पर Orlando speak you तुम तो बोल रहे हो so gently इतनी वनमरता से pardon me मुझे माफ करो I pray you मैं आपसे प्रार्धना करता हूँ I thought मुझे लगा that के all things सारी चीज़ें had been savage जंगली ही रही होंगी here यहाँ पर यह जंगल है तो यहाँ सब कुछ जंगली ही होगा लेकिन तुम तो बड़ी विनमरता से बोल रहे हो and therefore और इसी लिए put I मैंने धारन कर लिया था on यानि मैं जो दिखा रहा था the countenance मने चहरा या वियभार countenance चहरे को बोलते हैं लेकिन यहाँ पर उसका वियभार भी है तो मैं जो वियभार दिखा रहा था of stern, stern मने कठोर, commandment होते हैं आग्या, हुक्म तो मैं इस तरीके से जो हुक्म दे रहा था या धमकी दे रहा था कठोरता पूर्वग मैंने ऐसा इसलिए किया था कि तो मुझे लग रहा था यहाँ सब लोग जंगली ही होंगे but whatever you are, लेकिन जो कुछ भी आप हो that जो के in this desert, इस desert बाने रेगिस्तान होता है लेकिन ये रेगिस्तान नहोकर निर्जन इस्थान के लिए आ रहा है जहाँ ज़्यादा भील भड़ा का नहीं होता है तो इस निर्जन इनेकसेजिबल, इनेकसेजिबल होता है जहाँ पर रहना, पहुँचना, कठिन होता है जंगल में अंदर जाना, रहना, ये बहुत कठिन होता है तो इस निर्जन इस्थान पर जो के बड़ा कठोर है under the shade, बने चाया में of melancholy bouse melancholy मने उदास होता है, लेकिन यहाँ पर घनी है dark, तो घनी bouse मने शाखाएं होती है पेड की तो पेड़ों की घनी शाखाओं की च्छाओं में lose मने बिता रहे हो, and neglect और अवहिलना कर रहे हो the creeping मने रेंगते हुए, गुजरते हुए hours, घंटों की off time समय के यानि तुम बड़े आराम से यहाँ पर पेड़ों की च्छाओं में समय विता रहे हो if ever, अगर कभी you have looked, आपने देखा है on better days, बहतर दिनों को if ever been, अगर आप कभी भी रहे हो, where, वहाँ पर, जहाँ पर के bells, घंटियां have knolled, बसती हैं to church, चर्च में if ever, set, अगर आप कभी भी बैठे हो, at any good man's feast, किसी अच्छे भले मानुस के यहाँ दावत में, if ever, अगर कभी भी, from your eyelids, आपकी पलकों से vibed a tear, एक आंसू आपने गिराया हो या पहुचा हो, and no, और अगर आप जानते हो, what की क्या होता है, tis, to pity, यानि दूसरों पर दया करना, and pities, and pitied, और खुद दया प्राप्त करना, let gentleness, यानि जो विनमरता है उसको, my strong enforcement, यानि मेरी strong तगड़ी enforcement ताकत, तो मेरी तगड़ी ताकत भी बनने दो, तो मैं अपनी विनमरता को ही अब अपनी ताकत बनाऊँगा, अगर आप ऐसे व्यक्ति रहे हो, in which, जिसमें के, in the which hope, जिसकी उमीद में, I blush, मुझे शर्मिंदगी महसूस हो रही है, and hide, और मैं छुपा रहा हूँ, my sword, मेरी तलवार को Duke Senior, true is it, सच है ये, that, के, we have seen, हमने देखे हैं, better days, बहतर दिन, and have, with only bell, been knulled यहां मेरे हिसाब से, only की बजाए, holy आना चाहिए, पवित्र घंटी, और हमको, with holy bell, यानि एक पवित्र घंटी के द्वारा, been knulled, मने, पुकारा गया है, to church, church को यानि, church की घंटी को सुनकर, हम church जाते थे, घंटी हमें पुकारती थी, and sat, और हम बैठे हैं, at good man's feast, अच्छे भले लोगों की दावतों में, and wiped our eyes, और हमने अपनी आँखें पहुची हैं, मतलब कि हमने आशू बहाए हैं, of drops, उन बुनों को हमने पहुचा है, that, जो के, sacred pity, पवित्र दया, hath ending, engendered, engendered मने होता है, पैदा करना, जब हमारे मन में दया होती है, तभी तो हम किसी और की खातर आशू बहाते हैं, तो जो पवित्र दया, जिन आशूं को पैदा करती है, वो आशू हमने अपनी आँख हों से पहुचे हैं, and therefore, और इसलिए, sit you down, आप बैठ जाओ, in gentleness, विनमरता से, and take, और ले लो, upon command, मने कहकर, what help we have, जो भी मदद हमारे पास है, यानि तुम केवल कमांड करो, केवल हमसे कहो, आग्या दो, के विनमरता से कह दो हमसे, जो भी चाहिए, मदद हम करेंगे, that, to your wanting, that, to your wanting, यानि तुम्हारी जो आवश्यक्ता है, want मने चाहना होता है, और आवश्यक्ता भी होती है, जो तुम्हारी कमी के लिए, जो तुम्हारी आवश्यक्ता है, उसके लिए, may be ministered, मने दी जा सके, minister मने देना, तो जो भी दया हमारे द्वारा दी जा सकती है, तुम्हा बैन तो फिर बट केवल फोर बियर रुक जाएए यॉर फूर अपने भोजन को मतब रोक लीजे तिल अलिटल वाइल थोड़ी दिर के लिए वाइल जब तक के लाइक अडो एक हिरनी की तरह आई को मैं जाऊं तु फाइंड धूर कर लाने के लिए माई फॉन मेरे चौने को की तरह जाऊंगा और जैसे वो अपने बच्चे को लाती है वैसे ही मैं धून कर लाऊंगा किसी को और उसको भोजन दूँगा देर इल्स एन ओल्ड पूर मैं वहाँ पर एक बूढ़ा बिचारा आदमी है यानि बहुत सारे ठकाने वाले कदम रखते हुए आ गया है लिम्ट लंगडाते हुए चला आया है इन प्योर लब खालिश महबद की खातिर यानि पवित्र प्यार की खातिर तिल ही बी फर्स्ट सफाइस्ट तिल जब तक के ही बी फर्स्ट उसको पहले सफाइस्ट यानि उसका पेट न भर जाये जब तक के oppressed जो कि परिशान है पीडित है with two weak evils दो कमजोर बुराईयों से और वो दो कमजोर बुराईयां कौन सी है age, बुढ़ापा and hunger और भूख यानि दो दो चीजों से वो पीडित है जब तक उसको उसको पेट भरके ना खिला दूँ I will not touch मैं सपर्ष भी नहीं करूंगा a bit, एक छोटे से भी टुकड़े को मैं चूँँगा भी नहीं Duke senior go find him out जाओ, उसको ढूण कर ले आओ and we will nothing waste और हम कुछ भी बरबाद नहीं करेंगे यानि बिल्कुल भी नहीं खाएंगे till you return जब तक तुम लौट नहीं आते Orlando I thank you मैं आप लोगों का शुक्यादा करता हूं and be blessed for your good comfort और आप लोगों को blessed मने आशिरवाद मिले इश्वर का for your good comfort यानि आपने जो मुझे comfort दिया है, मुझे आराम दिया है राहत दिया है उसके लिए exit और वो चला जाता है Duke Senior तुमने देखा we are not हम नहीं है, all alone हम केवल हमी अकेले नहीं है unhappy, दुखी, इस संसार में केवल हमी अकेले दुखी नहीं है this wide and universal theater ये जो wide मने विस्तृत और universal मने सारभोमिक theater मने रंग मंच तो ये जो बड़ा विशाल रंग मंच है presents प्रस्तृत करता है more ज्यादा वोफल दुख से भरे हुए peasants दृश्य scene then तुलना में the scene उस दृश्य के wherein जिसमें के we play in हम भूमिका निभा रहे हैं तो हमसे भी ज्यादा दुखद दृश्य इस संसार में इस संसार के रंग मंच पर उपस्थित है जेक्स अब ये जेक्स की ये जो speech है ये बहुत ही important है वैसे भी जेक्स की पहले भी कई speeches थी मैंने आपको बताई थी खासी important थी और explanation की point of view से तो कोई जवाब ही नहीं है इस speech का ये अक्सर exam में आती है explanation के purpose से तो जो लोग इसे पढ़ रहे हैं उनके यहां most probably explanation के लिए आएगा पैसेज तो ये पैसेज बहुत important है all the world's stage ये सारा संसार एक रंगमंच है and all the men and women और सारे पुरश और इस्त्रियां merely cable players यनि अभिनेता हैं actors हैं they have उनके होते हैं they are अपने exits exits होता है निकलने का इस्थान आप जानते ही हैं theater में जब जाते हैं तो एक entry point होता है एक exit point होता है तो उनकी अपने exit points होते हैं यानि निकलने का रास्ता होता है and their entrances और उनके प्रवेश द्वार होते हैं and one man in his time और एक व्यक्ति अपने जमाने में यानि अपने जीवन काल में plays भूमिका अदा करता है many parts बहुत सारी भूमिका अदा करता है hills acts उसके जो act होते हैं being seven ages वो साथ अवधियां होती है यानि जो जीवन काल है मनुशे का वो साथ भागों में बाटा जा सकता है at first तो जो पहला भाग है the infant शिशू होता है पैदा होते ही वो infant होता है muleing यानि वो रोता है end packing उल्टियां करता है दूद पीता है दूद को पलड़ता है ये सारे काम वो करता रहता है in the nurses arms अपनी आया की बाहों में उनके हाँ mother साम भी तो कह सकते थे nurse आया ही पालेगी बच्चे को तो अपनी आया की बाहों में then the whining school boy then the whining मनें बड़बडाता हुआ रोता हुआ school boy school का बच्चा तो जब शेशवावस्था खतम होती है तो बच्चे को school भेजा जाता है और school तो आप जानते ही है रो रो के जाते हैं बच्चे पिट-पिट के जाते हैं मारना पीटना पड़ता है ममी पापा को पापा तो खेन नहीं मारते बच्चों को ममी आप होत मारती है जब वो school नहीं जाते हैं आप लोगों का भी experience रहा हुआ मेरा भी रहा है तो फिर whining school boy तो वो रोता हुआ बनविनाता हुआ schoolी बच्चा with his satchel satchel होता है school का बस्ता तो अपने बस्ते के साथ and shining और चमकते हुए morning face सुभे के चेहरे के साथ उसका चेहरा आपको मालूम ही बच्चे का चेहरा कितना चमकता हुआ कितना खुबसूरत होता है तो अपने खुबसूरत चमकते हुए सुभे जैसे चेहरे के साथ creeping रेंगता है like snail snail होता है गौंगा और गौंगा बहुत धीरे चलता बहुत ही धीरे चलता है तो जब कोई बहुत धीरे चलता है तो हम उस कहते है कि बही क्या snail space पे चल लए हुआ walking at a snail space मतब कि बहुत धीरे चलना तो स्कूल की तरफ जब बच्चा जा रहा होता है तो उसकी चाल बड़ी धीमी होती है क्योंकि वो जाना ही नहीं चाहता तो creeping like snail यानि एक गौंगे की तरह चलता हुआ unwillingly अनिच्छा से to school वैसे तो जोग का time नहीं है अक्सर मैं अपनी class में जोग सुना देती हूँ मुझे इसको देखके न एक जोग याद आया चलो मन कर रहा है सुनाने का तो सुन लिजे एक कैदी होता है उसका फैसला सुना रहे होते हैं जज साहब और वो कैदी कहता है के सर मैं गाड़ी बहुत धीरे चला रहा था और मैंने इस आदमी को टकर नहीं मारी है ये आदमी ही मेरी गाड़ी से टकराया है तो जस साहब बोले के भाई इस बात का क्या प्रमाण है के तुम गाड़ी धीरे चला रहे थे तो वो कहता है कैदी के सर मैं अपनी बीवी को लेने उसके माई के जा रहा था तो जसाब बोले हाँ फिर तो सवाली नहीं कि तुम तेज चला रहे होगे भाई आजाद करो इस कैदी को और उसको बरी कर देते हैं जसाब तो जो समझ में आई गया होगा अपनी बीवी को लेने जा रहा है तो कोई जल्दवाजी नहीं होती उसको बीवी को लेने जाने की तो इसी तरीके से ये जो बच्चा है अपने थेले को लेकर उसे कोई जल्दी नहीं है school जाने की और वो बहुत धीरे एक घौंगे की तरह चलता है unwilling यानि अनच्छुक होता है to school जाने के लिए and then और तब the lover वो एक प्रेमी होता है एक school वाली अवस्ता चली गई बच्पन की उसके बाद फिर वो adult sense बनता है करीब उसकी 16-18 18-18 साल की वस्ता होती है तो उसके बाद वो lover बनता है प्रेमी बनता है और जब प्रेमी बनता है तब उसकी हालत कैसी होती है sighing आहें भरते हुए like furnace भट्टी की तरह है आहें भरता है with a woeful ballad woeful मनें दुख से भरी हुई ballad गीत लिखता है ballad एक गीत होता है तो वो प्यार में सब शायर बन जाते हैं आपको ये तो पता ही है जब महबत होती है तो सारे लड़के शायर बन जाते हैं तो वो भी शायर बन जाता है और दुख से भरी हुई दर्दे दिल से भरी हुई ballads लिखता है made to his mistress eyebrow और उस ballad का subject matter क्या होता है his mistress eyebrow मलब उसकी जो महबूबा है उसकी खुबसूरती पर वो कविताएं लिखता है then a soldier तो महबूबा की खुबसूरती वो बया करता है जवानी में मलब युवा वस्था में जब नयाने आए यूथ बना होता है चाहें महबूबा कैसी भी हो इसको बहुत खुबसूरत लगती है फिर वो बनता है सैनिक then a soldier full of strange oats और फिर वो भर जाता है बड़ी अजीव अजीव oats होती है कसमे and bearded like a part beard मने दाड़ी निकल आती है like a part एक तेंदूए की तर है तो वो थोड़ा सा rough हो जाता है एक तेंदूए की तर है jealous बड़ा इंशालू हो जाता है in honor सम्मान के लिए यानि किसी दूसरे को honor मिल जाए medal मिल जाए और से medal नहीं मिला तो बड़ा jealous फिल करता है वो sudden sudden मने fast अचानक से काम करने लेने वाला rash बिना सोचे समझे काम करने वाला quick in quarrel बड़ी जल्दी में quarrel मने जगड़ा जगड़ा तो मोल ले लेता है चलते फिरते जगड़ा मोल ले लेता है ये उसकी आदत होती है seeking तलाश करता है the bubble उस बुलबुले को reputation जिसका नाम है प्रसिधी नाम नाम की खातिर वो जान गवा देता है even in the cannon's mouth तो reputation को वो कहां तलाश करता है cannon के मुँ में भी cannon माने तोप होती है तो तोप के मुँ में भी वो जाने के लिए तयार रहता है किसकी खातिर नाम की खातिर and then the justice और फिर वो क्या बनता है justice यानि नियायाधीश बनता है और एक नियायाधीश के रूप में क्या condition होती है उसकी in fair round belly fair अच्छी खासी round माने गोल मटोल belly माने पेट फिर उसका अच्छा खासा गोल मटोल पेट निकल आता है आपने देखा होगा आदमी लोगों का महिलाओं का अभी एक निश्चे तवधी के बाद पेट निकल आता है मोटे हो जाते है थोड़े तो उसकी fair अच्छी खासी round माने गोल मटोल belly पेट होता है तोंद होती है with good capon lined और वो जो पेट है उसमें क्या भरा होता है good अच्छा खासा केपन होता है मुरगा lined उसकी line बनी होती है क्योंकि वो मुरगा उसने ढूंस के खाया होता है भई हम लोगों के यहां तो नहीं खाया जाता हम तो जातर शाकाहारी होते हैं तो अंडा भी हमारे यहां वर्जित होता है लेकिन यह जहां का है यूरोप का है और वहां पर लोगों को रिश्वत के रूप में मुरगा दे दिया जाता था खाने के लिए अक्सर जो जज़ लोग होते थे नियाए धिश होते थे उनको रिश्वत के रूप में मुरगा दे दिया जाता था तो ये जो इन फेर राउंड वैली विद गुड केपन लाइंड तो अच्छे खासे मुर्गों की उसमें लाइं लगी है उसके पेट के अंदर और इसलिए उसका जो पेट है वो तोंद है गोल मटोल है विद आइस सीवियर आँखें उनकी सीवियर होती है बड़ी लाल लाल निकली होई नियाया धीश हैं आँखें कड़क नहीं रखेंगे अगर मालीजे हम नर्म रुख जिस से अपनाते हैं जिसके साथ वो तो रिश्वत देने से रहा तो उनकी आँखें क्या होती हैं सीवियर होती है भलो भलो कहें छोड़िये खोटे ग्रह जब दान तो जो भला ग्रह होता है बुद्वार को कोई दान नहीं करता शुकरवार को कोई दान नहीं करता दान किसको करते हैं शनी को क्योंकि शनी भाई शनी की नजर टेड़ी नहीं होनी चाहिए तो विद आईस सीवियर उसकी आँखें हर वक्त टेड़ी रहती है और उनकी जो दाड़ी होती है वो उसका कट फॉर्मल होता है यानि आपचारिक कठी होती है फुल अफ वाइज सौज फुल मने भरा होता है उसका दिमाग भरा होता है वाइज मने बुद्धमानी वाली सौज होती है कहावतें तो बुद्धमानी वाली कहावतों से उसका दिमाग भरा होता है बाचीत में हर वक्त बुद्धमानी वाली काहावत हैं वो बोलता है and modern instances और आधनिक instances होते हैं यानि उदाहरन होते हैं कि फला मामले में वो यह हुआ था उस केस में यह हुआ था तो इस तरीके के instances उदाहरन उसके आधनिक उदाहरन उसकी जबान पे होते हैं and so he plays his part और इस प्रकार वो अपनी भूमिका निभाता है the sixth age यानि जो छटी अवधी है या जो छटी भूमिका है shifts वो बदल जाती है into the lean and slippered पेंचालोन फिर अब क्या है आपने देखा होगा जब बुड़े होने लगते हैं हो जाती है धीरे धीरे fat उनकी body से गायब होने लगता है मेरे बाबा है अभी भी जिंदा है मैं मेरी खुद भी अच्छी age है मनदब मैं अपने 40 प्लस हूँ और मेरे बाबा भी तक जिंदा है वो 100 प्लस हैं और बिलकुल हड्डियों का ढाचा है वो इस वक्त ना उनकी आँखें भी नहीं है अंधे हो चुके हैं बहरे हो चुके हैं सुनते भी नहीं हैं देखते भी नहीं है लेकिन सांसे चल रही है और यह सा काफी दनों से है तो बिलकुल हड्डियों का ढाचा है वो तो अब जो है डाउन फॉल शुडू हो जाता है सिस्थ एज में जो छटा भूमिका है उसमें तो दा सिस्थ एज शिफ्ट जो छटा चटी अवस्था है वो शिफ्ट होती है यानि स्थान बदलती है इंटू दा लीन मने हलके फुलके दुबले इन्ड शिफपर्ड यानि जो सरकने वाले पैंटालून पतलून तो जो उनके पतलून है अब वो सरकने लगते हैं धीले होने लगते हैं विद इस पैक्टिकल्स और उनके चश्मा लग जाता लेता है अब तो चश्मा खेर हमारी यहां छोटे-छोटे बच्चों के लग जाते है और एक थेला पाउच लटक जाता है उनकी कंधे पे एक साइड को उनके थेला लटक जाता है उनकी जो यूथफल जवानी की हॉस ड्रेस है वेल सेवड जो के वेल मनें अच्छे तरीके से सेवड मनें उन्होंने बचा कर रखी थी कि बाद में पहनेंगे अब वर्ल्ड टू वाइड अब वो एक इतनी विस्तरत दुनिया हो जाती है यानि अब उनका स्वास से तो वैसा रहा नहीं और जो ये ड्रेस बनी थी वो यूथ फुल थी यानि जो आवस्ता में बनी थी और उन्होंने बचा कर रखी थी कि बाईबाद में पहनेंगे और अब वो बहुत वाइड हो जाती है उनके लिए बहुत धिली हो जाती है चोड़ी हो जाती है वो शिकरी हुई है तो उनकी जो पतलून है पैंट है या बजामा है वो उनके सिकरी हुई टांगों के लिए बहुत धिला हो जाता है और उनकी जो बिग मेंली अच्छी खासी भारी भरकम मर्दों वाली आवाज थी तरनिंग अगें फिर से बदलने लगती है Toward Childish Travel Toward मनी फिर से उसी तरफ जाने लगते है Childish मने बचकाना Travel मने कपकपाहट जैसे बच्पन में बच्चों की आवाज होती है तोतली सी आवाज होती है गलाते हैं बच्चे तुतलाते हैं तो वैसी ही फिर से होने लगते है आपने देखा होगा कि बड़े बुढ़े लोग धंग से बोल नहीं पाते जैसे बुढ़ा पाता जाता है तो वो बोलना कुछ चाहते हैं मुझ से कुछ निकलता है Pipes and Whistles तो ऐसा लगता है कि जैसे कोई CT बज रही हो pipe बज रहा हो in his sound उनकी आवाज में क्योंकि मुझ पोपला हो जाता है दान तो खड़ जाते हैं तो जो हवा है मुझ से नहीं निकलती तो आवाज उनकी हकला हट आ जाती है लास सीन और फॉल और जो अंतिम दिश्य है सात्मा दिश्य है देट एंड्स जो के खतम कर देता है दिस स्ट्रेंज ये जो विचित्र इवेंट फुल मने घटनाओं से भरा हुआ हिस्ट्री इतिहास है तो अंतिम दिश्य पर ये नाटक खतम होता है ये ड्रामा खतम होता है इस सेकिंड चैल्डिशनेस तो वो फिर से दूसरा बचपना होता है यानि दूसरा शेशवा वस्था जैसे आजाती है और वो केवल भुलकर पना होता है विस्मृती बोलते है हिंदी में तो वो सब कुछ जैसे भूल जाता है आपने देखा होगा मेरे बाबा भी सब कुछ भूल चुके हैं मैं बता नहीं सकती गर उन से मिलने जाती हूँ तो वो समझते ही नहीं कि सुलेखा आई है मिलने जब उनकी आँखें गई थी तो हम उनके हाथ पे लिख देते थे कि मैं अपना नाम लिखती थी सुलेखा तो वो बोलते थे अरे सुलेखा आई है लेकिन अब उनके हालत यह है कि उनके हाथ पर हम लिखते भी हैं तो वो जान नहीं पाते क्योंकि Oblivion हो गया है यानि विस्मिर्ती हो गई है वो सब कुछ भूल चुके हैं अब क्या है? Sans Teeth Sans बने Without अब उनके दांथ नहीं रहते Sans Eyes उनकी आँख है भी नहीं रहती है जैसे मेरे बाबा का हाल है आँख ही नहीं है Sans Taste अब उनको कोई स्वाद भी नहीं रहता किसी चीज़ का स्वाद ही नहीं बता सकते क्या खा रहे हैं वस खा रहे हैं Sans Everything और Without Everything कुछ भी नहीं बचता है सब खतम सा हो जाता है बस सांसें चल रही होती है ये लास सीन बिलकुल मेरे बाबा की याद मुझे दिला रहा है Re-Enter Orlando with Adam अब Orlando एडम को लेकर यहां परवेश करता है Duke Senior Welcome Set Down Yours Venerable Burden Set Down मने रख लीजिए अपनी तश्रीफ रख लीजिए और उसको भूजन करने दीजिए Orlando I thank you most for him मैं आपका बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ उसकी खातिर यानि कि Adam की खातिर Adam So had you need So ऐसी ही had you need तुमको आवश्यक्ता थी यानि ऐसा ही तुमको करना भी चाहिए था यानि मेरी तरफ से इन लोगों का शुक्रिया अदा करना चाहिए था I scarce can speak scarce माने मुश्किल से ही can speak बोल पा रहा हूँ मैं तो मुश्किल से ही बोल पा रहा हूँ To thank you आपको धन्यवाद देने के लिए For myself अपने आपके लिए यानि मैं तो इन लोगों को धन्यवाद दे ही नहीं सकता क्योंकि मुझे में ताकत ही नहीं है तो यह तुमने अच्छा किया कि तुमने धन्यवाद दे दिया Duke Senior Welcome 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 आपका स्वागत है Fall to मैं तोट पड़ो I will not trouble you मैं तुमको विल्कुल परिशान नहीं करूँगा कश्ट नहीं दूँगा As yet अभी तो To question you कि तुमसे सवाल करूँ About your fortunes तुम्हारे भाग्य के बारे में यानि तुम यहां कैसे आये कौन हो कहां से आये यह सब पूश्ट कर मैं अभी तुम्हें कश्ट नहीं दूँगा Give us some music हमें जरा कुछ music दो कुछ गीत संगीत हो जाए Good cousin अच्छे भाई Sing जरा गाव तो Amines Amines ने गाने का ठेका लई रखा यहां पर Amines Song गीत गाता है यह बहुत ही प्रसिद गीत है यह सीन ही आपके लिए पूरा सीन बहुत इंपोर्टेंट है इसलिए मैंने इस वीडियो में केवल एकी सीन रखा बाकी तो दो वीडियो बनाए थे उनमें तीन-तीन सीन मैंने कर दिये थे तो यहां पर यह गीत है Amines का Blow, blow, दाव, विंटर, विंट चलो, चलो, हे शीत पवन दाव मने तुम विंटर मींस सर्दी की विंट हवा तो तुम सर्दी की हवा तुम चलो दाव आर्ट नौट तुम नहीं हो So unkind, इतनी निर्दई तुम इतनी निर्दई नहीं हो तुम इतनी दुष्ट नहीं हो As man's in gratitude जितना मनुष्य की कृतगंता है कृतगंता एहसान फरामोशी एहसान मानता ही नहीं किसी के लिए कितना भी कर दो वो कोई जिन्दगी में एहसान नहीं मानता तो तुम इतनी निर्दई नहीं हो जितना के मनुष्य की इंसान की एहसान फरामोशी thy tooth तुम्हारा डंक तुम्हारा दांत is not so keen कीन मने शार्प तो तुम्हारे दांत इतने शार्प नहीं है इतने तीखे नहीं है because क्योंकि thou art not seen तुम तो दिखाई ही नहीं देती हो although तुम्हारी जो ब्रैथ है यानि तुम्हारी जो महसूस होती है हवा भी rude वो बड़ी असब्ध है यानि बड़ी तीखी है बड़ी चुबती है हे हो sing हे हो unto the green holly यानि green holly ये एक पेड़ है तो चलो भई इस पेड़ के साथ गाओ इस पेड़ के नीचे गाओ हरे भरे पेड़ के नीचे गाओ most friendship is feigning most ज्यादा तर friendship दोस्ती is feigning मने दिखावटी होती है feign मने केवल कलपना करना दिखाना assume करना तो ज्यादा तर जो दोस्ती है वो दिखावटी होती है most loving mere folly और ज्यादा तर जो loving मने महबत होती है इश्क होता है mere cable folly मने मुखता होती है तो ज्यादातर महबत यहां मुखता होती है धन हे हो दाखली हाँ तो गाओ भी पेड़ के नीचे दिस लाइफ इस मोस्ट जॉली यह जो जिन्दगी है बड़ी खुशकमार है जॉली मने खुशकमार दिस लाइफ यह जो जिन्दगी है जो यहां पर इस जंगल में जो लाइफ है वो बड़ी खुशकमार है फ्रीज फ्रीज जम जाओ जमादो दाओ विटर स्काई तुम कठोर आसमान जमादो तुम धंड से थंड बहुत पढ़ती है ने यूरोपम मैंने आपको बताई तो तुम थंड से जमादो धैट डस्ट नॉट बाइट सो नाए धैट तुम जो के दस्ट नॉट बाइट नहीं काटते हो सो नाए इतना गहरा एज बैनिफिट्स फॉर्गॉट एज जितना के बैनिफिट्स फाइदे यानि एहसान फॉर्गॉट जो भूला दिये जाते हैं यानि हमने किसी को ऊपर कुछ एहसान किया हमने किसी के लिए कुछ किया किसी का फाइदा किया किसी की सेवा की और वो सेवा को भूल जाए गिरती है तो तुम जो जमाय दे रहे हो हमको से इतनी पीड़ा नहीं होती है जितना benefits for God दाव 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 वाटर्स वार्प दो हलांके दाव तुम दाव वाटर्स पानी को वार्प का मतलब होता है deviate कर देना मोर देना अपने रास्ते से हटा देना तो जो हवा है सर्दी की हवा है वो रास्त जो पानी है उसका रुख मोर देती है तो दो दाव दा वाटर स्वार्प हलांके तुम पानी का रुख मोड़ देती हो दाव स्टिंग तो भी तुम्हारा डंक इस नॉट सो शार्प इतना तीखा नहीं है एज फ्रेंड जितना के वो दोस्त रिमेंबर्ड नॉट जो हमें याद नहीं करता यानि ये सरे भरे पेड़ के नीचे चलो गीत गाते हैं इसका मतलब मैं पहले ही पता चुकी हो आपको यानि ये जो उंचा सा पेड़ है तो वो पेड़ का नाम है तो इस उंचे से पेड़ के नीचे ये जो जिन्दगी है वो बड़ी खुश गमार है खुशी से भरी हुई है अगर तुम हो अच्छे भले मानो सरोला के बैटे as you have whispered जैसा कि तुमने फुस फुसाया है faithfully वफादारी औरवक you were कि तुम हो and as mine eye और जैसा कि मेरी आँखें death his effigies effigies का मतलब यहां हुआ similarities तो उनकी जो समानताएं हैं witness देख रही हैं मेरी आँखें यानि तुम्हारी शकल काफी उनसे मिल रही है सर रोलना से most truly बहुत सच्चे तरीके से limbed मतलब कि बनी हुई है चाई हुई है and living in your face living दिख रही है in your face तुम्हारे चेहरे पर be truly welcome हिदर तो तुम्हारा सच्चे दिल से स्वागत है यहां पर I am the duke मैं वो duke हूँ that loved your father जो तुम्हारे पिता से प्यार करता था the residue माने बचा हुआ of your fortune तुम्हारा भाग्य और भाग्य का मतलब कि तुम्हारा जो कहानी है तुम्हारी जो स्टोरी है तुम्हारी राम कहानी go to my cave चलो मेरी गुफा में and tell me और वहां चलके मुझे बताओ जितना के तुम्हारे मालिक का स्वागत है यानि Adam से कह रहा है Duke कि तुम्हारा भी वही स्वागत है support him उसको जरा सहारा दो by the arm बाहों का give me your hand मुझे अपना हाथ दो and let me all your fortunes understand और मुझे all your fortunes यानि तुम्हारी सारी कहानी तुम्हारी सारी life story तुम्हारी जीवन गाथा understand मुझे समझाओ मुझे बताओ accent और ये कहते हुए ये लोग चले जाते हैं ये scene यहां समापत हुआ और second act भी यहां समापत हुआ अगले वीडियो में act third का first scene करेंगे तब तक के लिए अलविदा